नमस्कार जैहिंद बच्चों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे अभी अभी आफलाइन के बच्चों से एक बात हमने बात की कि भाई बच्चों की संख्या जो है आज कल किसी वज़े से किसी की तबेद कराब है किसी का कुछ है जिस से हम लोग इनकी तबेद जो है वो बढ़िया नहीं हो पा रही है और वो अपनी पढ़ाई को निरंतर अच्छे तरीके से नहीं कर पा रहे हैं तो हम यह बात कह रहे थे अभी बच्चों को कि जो बच्चे जिस संस्था में टीचर्स और बच्चे दोनों जिम्मेदार होते हैं committed होते हैं उस संस्था का result बेहतरी जाता है और जिस संस्था में इन में से कोई एक में भी अगर commitment की कमी होती है या जिम्मेदारी की कमी होती है तो result उत् Fraat नहीं जाता है अगर दोनों ही घहर जिम्मेदार हैं तो रिजल्ट की कोई संभागना ही नहीं बनती है तो खेर मुझे पूरी उम्मीद है कि यहाँ जो teaching team है वो तो पूरी जिम्मेदारी से काम कर रही है और मैं यही उम्मीद करता हूँ कि तुम लोग अपनी स्वास्त का ध्यान रखो और पूरे systematic तरीके से पढ़ने में आगे बढ़ो statistics में तुम सभी का इस तीसरे क्लास में स्वागत है और सबसे पहले आज की इस क्लास में फेर सारे बेहतरीन concept और questions करने जा रहे हो correlation और regression को छोड़के बाती जितने भी concept है इस क्लास में हम उसको final touch देने जा रहे है correlation regression हम अगली क्लास में start कर देंगे तो आईए कितना important topic है इसके assignment से ही आपको खबर तो लगी चुकी है आईए कुछ और देखते हैं सबसे पहले हमने आपको बताया था कि mean median mode में क्या संबंद होता है इसको हम लोग सीखेंगे तो देख लीजिए और लिख लीजिए mean median mode में ये एक permanent संबंद होता है जो कि हर जगर पे applicable होता है क्या mode बराबर 3 median minus 2 mean होता है ध्यान रखिएगा mode आपको ध्यान होगा बाउलक है न ये आपकी माद है और ये मादी का ठीक है तो mode बराबर 3 median minus 2 mean रहेगा ये आप हमेशा ध्यान रखेंगे clear है राइट बहुत छोटी छोटी बारी की पे एक एक चीज में आज छून दून के निकल निकाल के मैंने अपडेट किया है मुझे पूरा उम्मीद है अगर तुम इतनी बारे के से ध्यान भोगे तो आज की क्लास से कम से कम 3-5 सवाल सिर्फ इसी क्लास से तुम्हें मिल जाएंगे ये मैं confirmity से बता रहा हूं तुम्हें तीन से 5 सवाल इसी क्लास से तुम्हें मिल रहा है ठीक है अच्छा दी और क्या बाते हैं हम आज सीखनेज जा रहे हैं और हमने variance के बारे में पीछे सीखा था variance क्या दे तुम्हें विचलन्द का होता है राइट variance हम लोगोंने देखा था variance क्या देखा था हमने कि x i और mod x mod x क्या होता है तुमारे पास mean होता है मीन के बीच का अंतर का वर्गों का योग होता है बटे में n करते हैं तो क्या मिलता है variance मिलता है और standard deviation क्या होता है इसी का square root होता है बच्चे ध्यान है की नहीं इसी formula को जब फुरा simplify करते हैं तो variance का ये वाला formula निगल के आता है sigma x i square बटे n माइनस sigma x i बटे n का whole square बहुत ज़ादा प्रयोग इसका होता हुआ तो मैं दिखाई देगा प्रश्णों में तो इसके साथ-साथ इसको भी ध्यान रखोगे तो अच्छा रहेगा लिख लो भी या लिख लिजे ध्यान से अभी use भी करेंगे सवालों में देखेंगे किस प्रकार के सवाल आए है कैसे इसको use करना है सारी बाते देखेंगे एक और जब कभी भी आप देखेंगे जब कभी भी ये सवाल natural numbers के लिए यानि कि प्रकार्टिक संक्याओं का तुम n square minus 1 बटे 12 कर सकते हो और मैं उम्मीद करता हूँ तुम लोग इस बात को जानते हो कि अगर standard deviation निकालना है मानक विचलन निकालना है तो simply क्या करोगे इसी का square root कर दोगे वर्गमूल निकाल दोगे तो canical जाएगा standard deviation मिल जाएगा ठीक है तो ये पहली बात पर हमने detail बात कर रखी है उससे रिलेट दो और बातें यहां सामने आई है इसको आप धियान रखेंगे clear है is it okay अब ये एक सवाल आपके सामने आया 2022 NDA1 का 2022 NDA1 का ये question आपके सामने आया the variance of 5 positive observations is 3.6 variance कितना दे रखा है 3.6 इन 5 में से 4 observation आपको दे रखी है बताना है कि वो 5 भी observation कितनी होगी तो इसको करने का जो सबसे साधारन तरीका मुझे मालूम पड़ता है जो तुमने अभी अभी सीखा है उसका प्रयोग करो तुम्हें याद होना चाहिए बेटा क्या बताया मैंने sigma x i का square बटे में n minus sigma x i बटे n का whole square यही बताया अब क्या इसका मतलब है देख लो अगर किसी को इस system में दिक्कत हो रही हो समझने में तो detail से आपको बता रहे हैं sigma x i square क्या मतलब है कि आप सारे term का square कीजिए पहला term आप ले लीजिए दो दे रखा है दो का square 4 हो गया दूसरा term फिर से 4 हो गया 4 का work करेंगे तो 16 5 का work करेंगे 25 5 वा work माल लो x है जो तुम्हें निकालना है तो वो क्या हो जाएगा x का square full कितनी संख्या है 5 तो आपने 5 कर दिया बात तमझ में आई की नहीं कि के sigma x i sigma x i क्या होता है इन सब का योग कितना हो जाएगा 4 और 5 9 9 और 4 13 कितना हुआ 13 और एक संख्या तुमने क्या मानी x divided by 5 इसका work यह पूरी value variance कितनी दे रखी है बेटा 3 दिसंबलब छे क्या यहां से x कमान निकल के नहीं आप आएगा आओ ज़रा देखते 3 दिसंबलब छे यहां आपने solve किया यह हो गया आपके पास 16, 20, 24 24 और 25 उनन्चास 49 प्लस x स्क्वाइर बटे में 5 माइनस अगर आप देखें इसका वर्ग कर दे तो हो जाएगा 169 प्लस x स्क्वाइर प्लस 26 एक्स बटे में कितना 25 बोलो बच्चों चलेगा राइट सिंबल LCM ले करके इसको solve करेंगे देखेंगे क्या value आ रही है LCM लीजिए कितना हो गया 25 हो जाएगा 25 हो जाएगा यह हो जाएगा 5 x स्क्वाइर और 49 गुने 5 पचास गुने 5 होता है 500 500 में से 500 खटा दो 245 यह आ गया तुमारे पास 245 माइनस x स्क्वाइर माइनस 26 x माइनस 179 169 किके cross multiply करते हैं इस क्या ही calculation देखो यहाँ कोने में कर रहे हैं बड़ा जाएगा बड़ा बड़ा हमने लिख दिया अच्छा इसको कैसे करें भीया यह है 3.6 और यह है 25 25 ते गुना करोगे 25 से 3.6 मैं 3.6 कैसे देखूँगा 0.9 गुने 4 क्या देखूँगा 0.9 गुने 4 चार करने का मतलब क्या है 25 गुने 4 100 0.9 इंटू 100 90 तो यह direct calculation हो सकती है यह आप सीधा यहाँ पे 90 लिख सकते हों उपर क्या बचेगा 5X square में से 1X square गया तो बचा 4X square और क्या बचा भीया हमारे पास 26 यह तो as it is आ जाएगा minus का 26X constant term कितना बचा 245 में से 1 section 9 को घटाना पड़ेगा तो 5 में से आपके पास 9 गया तो क्या 6 लिख दे 15 में से 9 गया तो 6 लिख दे 6 लिख देते हैं यहाँ देखिए यहाँ एक हासिल आपने ले लिया तो यहाँ 13 बचेगा 13 में से 6 जाएगा 13 में से 6 जाएगा तो क्या बचेगा 7 बचना चाहिए और यहाँ से हासिल जाएगा तो पुरा-पुरा कैंसल हो जाएगा यह आपका इस प्रकार से कुछ बच रहा है एक बढ़िया सा quadratic equation बनता हुआ दिखाई देता है 4X square minus का 26X इसको भी अगर इधर लेके आओगे तो शायद minus का 14 हो जाएगा ठीक है बच्चों दो common आ रहा है ले लो common 2X square minus 13X minus 7 कितना आ रहा है minus 14 क्या यह minus 14 color change कर देता हूँ ताकि कोई तुम्हें दिक्कत ना हो ठीक है इधर यह calculation कर रहा हूँ तो यहाँ पर हमने देखा यह आगया 2X square minus का 14X plus का X minus 7 उम्मीद करता हूँ यह सब चीजें तुम लोगों को आती है और इसमें तुम्हें कोई गंभीर समस्या नहीं होनी चाहिए तो यहाँ से X की दो value हमें दिखाई देती है एक है हमारे पास एक है हमारे पास X बराबर 7 और एक है minus 8 इसमें से जो भी option हमें available दिख रहा है definitely उसको हम लोग mark करेंगे क्या mark करोगे भीया कौन सो option mark करोगे C option देख लो अगर समझ में आ गया तो बहतरीन और कोई दिक्कत है तो पहले लिख लो फिर पूछो ओके दूसरा सवाल यहां हमारे सामने आया है 2021 NDA 2 में पूछा गया है variance के उपर है जो हमने अभी पढ़ा है उसी को use करना है देखो बहुत जरूरी बाते हैं मैंने पूरे guarantee से तुमें तहीं कि 3 से 5 सवाल इस बार के NDA में सीधे इसी class के आ रहा है पूरे 100% attention से तुम लोग देखो ताकि तुम उस बात को सीख सको अब यह भी तुमने variance का formula पढ़ा क्या निकालना अभी प्रसरन निकालना है प्रसरन यानि की variance अभी अभी तुमने इसका formula पढ़ा अब तुमें यह सब याद हो जाना चाहिए XI का square minus N बटे N minus XI का modulus बटे N का whole square अभी यूज करके भी दिखाया आपको आप अगर इसका यहाँ पर प्रयोग करते हैं तो यहाँ पर XI का square दे रखा है 1540 1540 N का मान दिखाई नहीं दे रहा है अरे ज़रा ध्यान से दे को दिखाई देगा एक से लेके 10 है यानि 10 हैं आपके पास कितनी संख्या हैं 10 संख्या हैं दे रखा है इनों ने बस ध्यान से देखिए XI कितना दे रखा है 110 दे रखा है बटे में 10 और इसका whole square अगर इसको हम लोग cancel करें तो हमारे पास आ जाता है 114 minus 111 कवर इससे आसान और क्या देगा भई UPSC इससे आदा आप UPSC में और क्या उम्मीद लिए बैठें आप बताईए टीचर कह रहे हैं इंपोर्टेंट है तीन से पांक सवाल आज की इसी क्लास से आने है formula पता है उसके बाद भी अगर आप ध्यान नहीं रख रहे है calculation नहीं कर रहे है और calculator का प्रयोग कर रहे हो क्यों भई मंद को रभोन अपना अगला सवाल देखो अगला सवाल देखो भई sigma xi b sigma xi square 200 n बराबर 10 बताना है what is the coefficient of variation coefficient of variation coefficient of variation बताया था अरे बताया था कि नहीं क्या था coefficient of variation देखो इधर coefficient of variation इन्दी में आप देख रहे हैं तो which and gunang क्या है which and gunang क्या है which and gunang के बारे में हमने आपको बताया था standard deviation बटे मीन गुने 100 नहीं बताया है जरहाना में जवाब देना बताया है अब बताती है कि sir standard deviation कैसे देखे अरे बाई variance निकाल दो उसका square root कर दो आगया standard deviation नहीं आताया क्या sigma x i square मैं सीधा लिखूंगा 200 बटे में n 10 दे रखा है minus यह आपका 20 दे रखा है 20 बटे 10 का क्या वर्ग तो यह हो गया तुम्हारे पास 20 और यहां बचा 4 20 में से 4 गया तो 16 कितना खुब तुरत संख्या है how beautiful is this number variance का square root यह तुम्हारे पास standard deviation कितना आ गया कितना आसानी से अब तुम्हें coefficient चाहिए तो low भई coefficient of variation चाहिए उपर क्या निकाला तुम्हें standard deviation नीचे क्या हैगा mean mean कैसे देखते हो mean यहां पर कितना हो जाएगा mean हो जाता है stigma x i जो कि यह 20 बटे number of terms तुम mean कितना हो गया 2 हो गया बोलो हाया न गुने क्या करोगे गुने 2 करोगे into 100 करोगे answer मुझे तो साफ साफ 200 दिखाई देता है D option 2020 2020 में NDA सिर्फ एक बार हुआ था ऐसा क्यों सर अरे कोरोना का वर्ष था मेरे भाई April वाला NDA lockdown में निकल गया था जब मोदी जी ने सबसे ठाली बजवाई थी याद है ना ठीक है तो उसमे NDA थाली बज़ाने में निकल गया था एक NDA ये सवाल भी अपने आप में एक बहुती अच्छा प्रशन है आप देखेंगे कि जो theoretical questions आते हैं उसमें कहीं न कहीं इस प्रकार के सवाल कई बार पूछे गए हिंदिय अगरेजी में आप पढ़ लें अपने हिसाब से हम इसको explain कर दे रहे हैं तो इसमें ये कहा जा रहा है कि जब central tendency mean के form में आपके पास available है central tendency हमें कई form में पता होता है हाँ ना में जवाब देना है ना कौन को सब form है mean, median, mode ठीक है अगर mean के form में आपको available है तो इन में से सबसे सटीक accurate variability का यानि विचलन का क्या होता है हमेशा ध्यान रखना standard deviation direct theory वाला question है कोई calculation नहीं कुछ नहीं सबसे सटीक विचलन क्या पताता है standard deviation या रखना ठीक, clear है भीया सवाल पढ़ने में कोई दिक्कत तो नहीं ओके लियान रखेंगे आप अब हम बात करने जा रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण topic जिस्ते की एक से दो सवाल हर बार पूछे जाते हैं क्या है change of origin, change of scale क्या मतलब होता है कैसे सवालों में इसका प्रयोग होता है किस तरह के सवाल पूछे गए है कैसे पूछे जा सकते है इन सब की बात डिटेल से करने जा रहा हूँ ध्यान से सुनना change of origin क्या मतलब है change of origin का मतलब है कि अगर आपके पास जो बंटन दे रखा है यानि कि जो distribution numbers दे रखे हैं उसमें अगर आप हर संख्या में कोई एक constant term add कर रहे हैं उधारण के लिए मालनो तुम्हारे पास संख्या दे रखी है x1 x2 x3 इसका mean मालनो कुछ दे रखा है 20 ठीक है change of origin का मतलब होगा जब आप हर term में कोई एक constant term या तो जोड़ेंगे या घटाएंगे मालनी जी हमने सब में 3 जोड़ दिया पहला term बन गया x1 प्लस 3 दूसरा term बन गया x2 प्लस 3 और तीसरा term बन गया x3 प्लस 3 तो पुराने average में यानि की पुराने mean में और नय mean में क्या अंतर आ गया नया mean तुम्हारा कितना हो जाएगा 20 प्लस 3 23 हो जाएगा करके देखो ना x1 plus x2 plus x3 by 3 plus 9 बटे 3 9 बटे 3 क्या होता है कित्ता बनेगा 3 यानि अगर आपके सामने कोई सवाल आ जाए बोला जाए कि change of origin से क्या mean में अंतर आता है आपका जवाब होना चाहिए आता है और change of origin का मतलब क्या समझोगे या तो कोई constant term add किया गया है सब में या constant term subtract किया गया है सब में जितना constant term जुड़ेगा उतना ही mean में परिवर्तन आ जाएगा clear है समझ रहे होना अगर हम आपसे बात करें कि which land में क्या कोई फर्क पड़ेगा क्या standard deviation में mean deviation में कोई फर्क पड़ेगा variance में कोई फर्क पड़ेगा variance का formula होता है xi माइनस mean का total का square बटे में n आपना में जवाब दो अब जरा विचार करो देखो जरा ध्यान से इसका क्या होता है sigma होता है इन सब को जोड़ना होता है अब सोचिए पहला term था x1 वो बन गया x1 प्लस 3 और mean भी बन गया 20 प्लस 3 तो इसमें भी प्लस 3 इसमें भी प्लस 3 अंतर गया हो गया जितना अंतर था उतना ही रहा हाँ या ना तो variance में standard deviation में और mean deviation about the mean में कोई फर्क नहीं पड़ेगा किसका change of origin का change of origin का कोई फर्क नहीं पड़ेगा मेरी बाते समझ में आ रही है आपको तो पहले हमने यह समझा कि change of origin होता क्या है किस पर फर्क पड़ेगा किस पर फर्क नहीं पड़ेगा mean पर फर्क पड़ेगा हाँ पड़ेगा change division पर पढ़ेगा variance पर पड़ेगा नहीं पड़ेगा is it okay ठीक है अब हम बात करना चाहेंगे यहाँ पे change of scale की, change of scale से क्या मतलब समझोगे, इसका क्या मतलब है, हिंदी में क्या बोलते हैं अभी सवालों में देखें, फिलाल गणित में इसका मतलब क्या है, यह आप सब लोग समझ गया होंगे, ऐसी में उम्मीद करता हूँ, ठीक है, change of scale क्य सारी संख्याओं को माल लीजिए, हमने दो से गुना तर दिया, यह बन गया 2x1, यह बन गया 2x2, यह बन गया 2x3, तो क्या हमारा जो मीन है, क्या वो 40 नहीं बन जाएगा, यानि कि मीन पे change of origin का भी फर्क पड़ेगा, और change of scale का भी फर्क पड़ेगा, हाया ना, अब बात चाती है, क्या variance पर फर्क पड़ेगा क्या, ज़रा ध्यान से देखना इधर सब लोग, हमने 2x2 कि यह बन गया 2x2 हो गया, यह बन गया 2x2 हो गया, और यह उसका वर्ग है, तो क्या यह 4x2 नहीं हो जाएगा, जो नया वाला variance है, वो पुराने वाले का, क्या 4x2 नहीं हो जा था लेकिन change of scale का फर्क पड़ेगा अगर दो गुना सारे numbers हुए हैं तो variance अब 4 गुना हो जाएगा ध्यान रखना इस पे सीधे सवाल आएंगे सीधे समझेया नहीं अगर सारे संख्याओं को तुमने 3 से गुना कर दिया तो नया variance क्या हो जाएगा 9 गुना हो जाएगा उसका square होगा ना समझे की नहीं standard division पर क्या फरक पड़ेगा standard division इसका square होता है square root होता है तो standard division पर क्या फरक पड़ेगा दो गुना होगा पुराने वाले का दो गुना समझे या नहीं variance स्क्वायर, चैने डिविशन सिर्फ उतना ही गुणा, जितना गुणा हुआ है क्लियर है, इन बातों को नोट कीजिए, सवालों में इन सब को जरा यूज़ करके देखते हैं बहुत important discussion है उतनी importance और उतनी ध्यान से इस सब को देखोगे देखिए इस पर direct question जो भी concept आपने पढ़ा उस पर direct question आपके पास आ रखा है variance यानि कि जो प्रसरन है वो किस पर independent है independent यानि कि उस पर फर्क नहीं पड़ेगा क्या अगर हम चीजों को multiply करें यानि change of origin change of origin मैं कह रहा था मूल बिंदू का परिवर्तन change of origin मतलब मूल बिंदू का परिवर्तन और change of scale को कहते हैं कि scale परिवर्तन तो यार हिंदी में भी scale परिवर्तन ही कहा जा रहा है यह सब options मैं create नहीं करता हूँ सिदी-सिदी UPSC में जो बासा यूज होती है वह हम आपके सामने रखें तो जिसको जिस तरीके से अंग्रेजी हिंदी में बात समझ में आती है उसी तरीके से आप जिसको ध्यान रखें तो अभी-अभी हमने पढ़ा है कि भाई origin का फर्क नहीं पढ़ता है लेकिन scale का फर्क पढ़ता है scale के बदलने से उसका square गुना हो जाता है अगर दो गुना हो रहा हो तो चार गुना हो जाएगा variance, stand deviation दो गुना ही होगा समझ रहो की नहीं, एक और सवाल जल्दी से करते है जल्दी से variance हमारे पास 25 observations का 4 है यानि कुल कितनी संख्या है, 25 है, इसका variance कितना दे रखा है, 4, ठीक अगर 2 sum में add कर दिया तुमने, 2 sum में add किया क्या है, यह change of origin मुल बिंदू बदला है है न, किसका परिवर्तन हुआ है मुल बिंदू बदला है, change of origin then, the new variance of the observation is, क्या फरक पड़ेगा, कोई फरक पड़ेगा कोई फरक नहीं पड़ेगा कुछ भी जोड़ने घटाने का variance पर कोई फरक नहीं बढ़ता है 2018, 2013 से 2018 पर आगे तो परिवर्तन है, नहीं और देखो if all the natural numbers between 1 to 20 are multiplied by 3 what is the variance of the resulting अब देखो natural numbers मैंने अभे भी तुमें variance का एक formula दिया था मैंने का था, direct question इस पर आता है अभी अभी बताया था कि प्रागर्तिक संख्याओं पर जब भी कोई सवाल आएगा तो इसको ध्यान रखोगे क्या ऐसा कुछ बताया था n square minus 1 बटे 12 अब इन्होंने क्या कहा if all the numbers between 1 to 20 यानि n बराबर 20 है यह 20 का square करेंगे कितना हो जाएगा 400 minus 1 बटे 12 यह तुम्हारा variance है पहले 20 संख्याओं का इन्होंने कहा सबको 3 से गुना किया गया है अगर सबको 3 से गुना किया गया है तो जो नया variance आएगा यह तो पुराना वाला variance है ना जो नया variance आएगा वो क्या होगा 399 बटे 12 गुने 3 का square 3 का square कितना होता है 9 यह हमारा answer होना चाहिए आओ देखते हैं जरा क्या हिसाब किताब बनता है 3 से अगर मैं इसको विभाजित करूँ यहाँ पे 4 बचता है 400 बटे 4 400 में से एक कम है लगबग यह 100 के बराबर है 100 गुने 3 300 300 के आस-पास जो भी मुझे 60 का answer दिख रहा है मैं definitely उसी को mark करूँगा तुमारे पास answer की है एक बास चेक कर लो पूरी calculation करने में मेरा कोई भरोसा नहीं है यह क्योंकि 400 बटे 4 क्या होगा 100 होगा उससे एक कम है तो बहुए उससे सोड़ा सा छोटा 99.something उसको 300 गुणा करो कितना आएगा 300 क्यास पास नेरेस्ट ऑप्शन कौन सा है C option बात यह समझ में आती है कि नहीं calculation भी उतनी कीजिए जितने में सही option आप पैचान पाएं अन्नेसरी calculation करके ना number मिलने है ना कोई credit मिलना है तो हम उसमें बिना मतलब का समय बिलकुल भी बड़वाद नहीं करें ठीक है बच्चों next question फिर से आपके पास variance का सवाल है the variance of 20 observations is 5 कितना दे रखा है 5 if each observation is multiplied by 3 what is the variance of the resulting observation 3 से हुआ तो क्या हो जाएगा 9 गुना हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा 9 गुने 5 तो मैं नहीं लगता है यह सब oral उडा के आजाओगे अरे oral उडा के आओगी के नहीं आओगे oral उडा के आना भाई तुम लोग भी समझ रहे हो ना direct questions और देखिए कहां से 2013, 2017, 2018, 2022 तक भी देख लो हर साल कुछा जा रहा है यह इंपॉरेंट है हर साल एक से दो सवाल इसे बनते ही बनते है इस बात को समझने की जुरत है सिर्फ shifting of origin और change of skill पर अगला सवा the mean and variance of 10 observations are 4 and 2 mean 4 है और variance 2 है if every observation is multiplied by 2 the mean of the variance mean or variance में क्या परिवर्टन आएगा कितना ललू कोश्ट है 2015 में अगर किसी को change of origin change of skill समझ में आ गया है तो answer है से खटा खटा आएगा बताओ answer कितना लोग जल्दी बोलो mean दे रखा है 4 और variance दे रखा है 2 इन्हों ने कहा हर संख्या को 2 से गुना किया गया है अगर 2 से गुना किया गया है तो नया mean हो जाएगा 8 नया mean 8 हमें 3 जगा पे दिखता है और जो नया variance होगा ये इसका 2 का square होता है कि नहीं होता है variance में square आता है कि नहीं आता है यह भी 8 हो जाएगा तो इन सब question में मुझे नहीं लगता है कि 10 seconds से अधिक का समय लगना चाहिए क्या 10 seconds से अधिक का समय लगना चाहिए नहीं लगना चाहिए बेटा उड़ा के आना इन सब सवालों को राइट कितने सवाल पूछे जा रहे हैं इस बात को समझने का प्रयास करो अब सालों से इस पर question पूछे जा रहे है कि importance को हमें समझना चाहिए देखो एक अच्छा विद्यार्थी वो नहीं होता है जो पूरा syllabus करके जाता है एक अच्छा विद्यार्थी वो होता है जो syllabus करने के साथ साथ ये भी देखता है कि कौन सा topic उससे बहुत important है बार-बार उसके सवाल बन रहे हैं तो इन सब चीजों को भी आपको observe करना है कि यहां यह तो एक्दम सेकेंडरों में होने वाली ठीक है देखिए the mean of 10 observations is 5 ठीक है वही अब mean 5 दे रखा है if 2 is added गया यह change of scale है change of scale है if 2 is the change of origin है वही यह add हो रहा है change of origin है ठीक है 13 से गुना किया तो नया mean कितना हो गया 21 बताईए क्या ही करना है इन सब सवालों में क्या ही करना है तुम बता दो पहले किया change of origin फिर किया change of scale मीन पे तो फरक दोनों का पड़ता है हाया ना अगर मैं तुम से कहूं कि माल लो सुनलो ज़रा ध्यान से सब लोग बहुत ध्या ज़रा जल्दी से बता के बताओ इसी change में अगर original variance 5 दे रखा है तो नया variance क्या होगा ज़रा बता के बताओ क्या हुआ पहले पहले दो add किया गया दो add किये जाने पे क्या variance में कोई फरक पड़ेगा नहीं add subtract का change of origin का कोई फरक नहीं पड़ता है variance पर फिर इन्होंने किस से गुना किया तीन से जब तीन से गुना किया मेरे प्यारे बच्चों तो गुना किस्ते होगा तीन के वर्ग से क्योंकि square होता है तो नया variance कितना होगा 43 समझे कि नहीं सही करके आना गरबण मत करना अब हम लोग बात करने जा रहे हैं फिर से कुछ theoretical questions की इस पे भी हर तीन साल में लगबग एक से दो सवाल आप देखेंगे पूछा गया है skewness के उपर skewness यानि जब हम किसी का frequency curve बनाते हैं plot करते हैं उसको x y axis पर तो किस प्रकार से उसका curve आगे पीछे होता है mean median mode में क्या आपस में relations होते हैं ये सारी बाते हम यहां discuss करने जा रहे हैं ध्यान पुर्वक तुनियेगा देखे तो देखो बच्चो यहां पे skewness में आपके पास सबसे पहला होता है symmetrical system symmetrical इसको bell shape diagram भी कहते हैं bell shape bell shape देखते हो न ऐसे गंटी होता है गंटी है यह symmetrical diagram होता है जब कभी भी frequency ऐसी होती है तो इसमें mean median और mode तीनों बराबर होते हैं और यहां बीच में आते हैं ठीक है बात समझ रहे हो यहां mean median mode कि तीनों कैसे कि बीच में आएंगे बराबर होंगे equal होंगे और जब कभी भी skewed to the left यानि कि बाएं तरफ में ज्यादा नीचे दब गया है ठीक है तो इस case में mean सबसे छोटा होगा फिर median होगा फिर mode होगा इस बात को कई बार less than ogive या rising curve भी कहते हैं इन बातों को याद रखना ठीक है इस इसको less than ogive या rising curve भी कि देखो यह उफ्ताव करफ दिख रहा है कि नहीं ठीक है rising curve भी कहा जाता है और इस case में क्या होता है यह स्क्यूट to the left बाएं तरफ क्यूब है ऐसे ही इसका ठीक उल्टा skew to the right भी होता है जब यह right की तरफ यह देख रहा हो तो में falling curve दिख रहा होग इस case में ठीक उल्टा हो जाएगा देखो mean सबसे बड़ा है फिर median है फिर mode है इस पर direct theoretical questions आएं है और आने की संभावना बनती है इसको बोला जाएगा more than ogive और falling curve यह ogive से अधिक का curve कहलाता है और इसको falling दिखाई भी दे रहा होगा तुम्हें गिर रहा है यह उठ रहा है त इसको और बात यहाँ पे जरूर से note कर लेना diagram के साथ कि जहाँ पे falling curve और rising curve मिलते हैं जहां यह और यह मिलते हैं जहां इनका point of intersection होता है intersection समझते हो यह देखो यह तुम्हारा rising curve है कुछ ऐसा और तुम्हारा falling curve है कुछ ऐसा यह जहां पे मिलते हैं यह point of intersection median होता है क्या होता है median होता है इस पे भी प्रशन आए हैं ध्यान रख्येगा जहां पे तुम्हारा less than हो जाईव और more than हो जाईव मिलेंगे वहाँ पे क्या मिलेगा median मिलेगा कि सारी बातें ध्यान पुर्वक लिख लेना ध्यान रखना एक एक चीज पर प्रशनमा में तुर दिखाएंगे हर चीज़ में प्रशनमा में तुम्हें प्रशनमा में तुम्हें इंटरेट भी चली गया है आज की क्लास जनरली यह भी लाइव ही हो जाती बड़ तुम्हों को यह तुम्हें बात में तुम्हें जो अच्छा है उसमें अगर मुझे ज़ादा ही मैनत करने पड़े तो खुल बात में देखिए इस पर स्क्राशन आपका 2022 बिल्कुल लेटेस्ट एक साल पहले ही पूछा गया है यह पूछा में पूछा गया कि अगर frequency curve assuming unimodal है right in an experiment skewed to the left skewed to the left है skewed to the left अभी अभी तुमने देखा skewed to the left कैसा होता है इसमें कौन सी बात थी mean सबसे छोटा फिर median फिर mode इसी पर आधारित question पूछ दिया देखो ना इसी पर आधारित question पूछ दिया mean सबसे छोटा right mean सबसे छोटा mode सबसे बड़ा median तो बीट नहीं है समझे की नहीं skewed to the left अभी हमने आप से कहा इंडरेजी हिंदी की बातें आप देख लीजेगा right buying और विशम है तो ये सब बातें आपको समझ में आनी चाहिए direct questions है बेटा इसमें क्या ही calculation करोगे क्या करोगे बेसिक्स ध्यान में है खटाखट question निकलते चली जाएं is it okay आईए एक और सवाल देखते हैं 2015 में देखो पूछा गया था less than ojive अभी अभी ये word भी हमने तुम्हें बताया less than ojive and more than ojive कहां पर intersect करते हैं medium direct questions है बच्छो theoretical direct questions okay जी बहुत बढ़िया ये क्या कह रहे है frequency curve बारंबरता वक्र कैसा हो सकता है symmetrical हो सकता है positive skew हो सकता है negative skew हो सकता है all of the above कैसा हो सकता है सब होता है अभी अभी तीनों पड़े हो symmetrical भी था positive skew भी था negative skew भी था समझेगी नहीं ठीक है धियान रखो गए ये सारी बातें तीनों प्रकार के होते हैं हाँ बिल्कुल जो आपके वो less than है और more than और जाइव है वो positive score और less than negatives को है जो more than और जाइव है हाँ ठीक है बात समझेंगी नहीं direct questions theoretical questions ओके अब हमारे पास फिर से एक नया concept आता है हमने कहा कि जितनी बातें हमने पीछे सीखी हैं उन सब को यहाँ पे हम आज revise कर रहे हैं और उसके theoretical aspect questions देख रहे हैं अगली class में मैं आपको क्या कराऊंगा correlation regression जो एक आखरी topic इसका रहे गया statistics का ठीक है उसको भी इतनी बढ़िया से हम लोग करेंगे बेद बिंदास तरीके से और कल ही कराऊंगा ध्यान रखना ठीक है भाई जो लोग आज class में नहीं है ध्यान रखिएगा कल मैं correlation regression start कर रहा ह ठीक है अब देखिए combined mean and standard deviation for two series कई पार ऐसा होता है हमारे पास एक से अधिक series दे रखते होती है और बोलते हैं कि बताओ जो अब दुनों series को मिलाएंगे तो उसका mean क्या होगा या उसका standard deviation क्या होगा तो इसके लिए बड़ा systematic formula दे रखा है आपकी किताबों में भी दे पूछा गया है तो हम उस concept को छोड़ना नहीं चाहते हैं ठीक है तो देखिए समझिए जरा अगर मान लो तुम्हें mean standard deviation और number of observations के बारे में दे रखा है एक series का mean x1 है standard deviation sigma 1 है और number of terms n1 है ऐसे ही दूसरे standard का आपको mean standard deviation और numbers दे रखें इसका combine तुमसे बोला गया कि बताओ इ इसका combined mean कितना हो तो कुछ नहीं करना है n1 x1 गुने n2 x2 बटे में n1 प्लस n2 जैसे mean निकालते हो वैसी कर लोगे बात समझ गया है तो mean तो आसानी से निकाल लोगे लेकिंग जब standard deviation देखना होता है तो बड़ा पेचीदा formula होता है इसका निकल के आता है बड़ा शांदार इसमें तुमें पहले दोनों के mean का अंतर देखना पड़ेगा original mean कितना था और combined mean कितना आया x1 minus x12 देख लोगे ऐसे ही x2 minus x12 दोनों के mean के बीच का अंतर देख लोगे जो तुमारा combined standard deviation होगा ये होगा n1 गुने पिछला standard deviation का square प्लस ये जो deviation था इसके बीच का square plus n2 गुने stand deviation 2 and n2 stand deviation क्या होता इसका अगर variance मोलेंगे तो क्या करोगे इसका square root हटा देना variance क्या होता है stand deviation का वर्ग होता है ये formula ध्यान रखना एक बार इस पर सवाल देखा गया है right एक ही बार इस पर सवाल देखा गया mean पर तो फ़र कई बार सवाल आया है लेकिन stand deviation पर एक बार सवाल आ चुका है तो आप अगर इसको ध्यान रख सकें तो बड़ा अच्छा रहेगा एक भी सवाल में हम chance नहीं लेना चाहते हैं ठीक है बच्चों इसी डोके ठीक है देखो बच्चों अब ये हमारे पास कुछ और practice के लिए questions आ रहे हैं the mean of five observations is 4.4 variance 8.24 है अगर पांच observations है एक दो और छे दो observation के बारे में पता नहीं है तो बोल रहे हैं कि बताईए बचे वे दो observation क्या होगे हम आपको एक मिनट का समय देते हैं प्रयास कीजिए क्योंकि इसका सारा concept आपको आता है इस सब कुछ हमने आपको करा दिया है पताईए क्या answer देंगे आईए इस सवाल को कैसे जल्दी से करते इस बात को देखते हैं पांच observations का mean 4.4 है उनमें से तीन observation आपको एक दो और छे दे रखती है चौती observation एक्सवान और पांचवी observation एक्सटू माल लेता हूँ इसका mean 4.4 दे रखा है अगर मैं इस 5 को यहां ले आऊं तो 4.4 गुने 5 बाइस होता है x1 प्लस x2 का मान 22 में से 9 गया 13 आ जाता है हलाकि एक variable है दो variable है और एक ही equation है निकालना संभव है लेकिन option का प्रयोग करें तो संभव है दो observation जिसका sum कितना है 13 सिर्फ एक ही है और कोई है ही नहीं अगर option नहीं होता तो नहीं कर पाते है उसके लिए तुम्हें एक और चीज यूज़ करनी पड़ती कौन सी variance वाली तो वहाँ चे तुम्हारे पास दूसरा equation निकल के आता x1 x2 में और फिर तुम उसको solve करते है quality के तरीके से लेकिन यहां क्यों करें वहाँ पास observations है एक और सवाल देखते हैं let's do one more बहुत बहुत बहुतरीन सवाल है यह 2016 NDA2 में पूछा गया था theoretical question है basic fundamental concept प्राधारित है जो class interval होते हैं class interval class interval होते हैं ना 0 से लेके 5 तक 5 से लेके 10 तक हम लोगों currency table उसमें continuous or discontinuous ठीक है उसके बारे में सवाल है अंग्रेजी इंटी दोनों भासा में आपके पास class intervals need not be mutually exclusive class interval का mutually exclusive होना अनिवारे नहीं है exclusive का मतलब क्या होता है exclusive का मतलब होता है जैसे हम एक से लेके पांच ले रहे हैं पांच से लेके दस ले रहे हैं दस से लेके पंदरा ले रहे हैं क्या ये exclusive हैं हाँ एक से लेके चार दसम्लब नौनों तक यहां आएंगे पांच से लेके नौ दसम्लब नौनों तक यहां आएंगे दस ते छोटे तक सब यहां पर ये exclusive है, mix नहीं है, ये कह रहे हैं कि इनका exclusive होना अनिवारे नहीं है, सही कह रहे हैं, ये गलत कह रहे हैं, गलत कह रहे हैं, exclusive होना चाहिए, टंपल सरी है, दूजरा कहता है, it should be exhaustive, exhaustive मतलब कि हर तरह की चीज उसके अंदर आ जानी चाहिए, अगर 20 नंबर का कोई test हो रहा है, तो एक से लेके 20 तक सारे marks हमारे पास उसमें enter हो जाने चाहिए, exhaustive मतलब सारी possibility उसमें होनी चाहिए, तो क्या ये जरूरी है, ये compulsory है, class intervals हमेशा कैसे होते हैं, exhaustive होते हैं, हिंदी में इसी को क्या बोलते हैं, वर गंतराल जो है, वो विशेश होने चाहिए, exhaustive, फिर कह रह है, जैसे हो जगता है, ये एक से चार हो, हो जगता है, ये तुम्हारे पास 5 से 11 हो, हो जगता है, ये तुम्हारे पास 12 से 17 हो, सबका class size अलग अलग है, क्या ये संभव है, याद रखना हां संभव है, हां संभव है, हलाकि जितने भी formula होते हैं, उसमें जब हम इसको प्रयो continuous है, यहां का upper limit, यहां का lower limit अलग है, तो ये continuous नहीं है, तो वहाँ पे class size भी same होना चाहिए, और continuous भी होना चाहिए, जब जिस formula में, लेकिन क्या ऐसा representation हो सकता है, हां हो सकता है, तो निम्ण में से कौन सी बाते सही हैं, तो दूसरी और तीसरी सही हैं, तो आपको B option मात पढ बाते समझ में आ रही हैं, हर चीज बारीकी से सिखाने का प्रियास हो रहा है, आप भी इतनी बारीकी से सीखने का प्रियास कीज़ए, आज के आखिर दो सवाल आपके सामने, टिक है, index number, index number बहुत तरीके के तुम्हारे पास होते हैं, रैट, जो बच्चे mathematics side के हैं, उनको फ़ड़ा कम प्रयोग होता है जो applied math sites के हैं उन लोगों ने index number का ही पढ़ा है तो हम आपको बहुत विस्तरित नहीं लेके जाएंगे जितना NDA का level है उसी level पर लेके चलेंगे तो ध्यान रखिएगा index number का प्रयोग जो है सबसे ज़्यादा geometric mean में होता है index number किसको सब्सक्राइब जेता है geometric की spelling यहाँ पर गलत है यहाँ पर यहाँ पर होनी चाहिए थी गुनोत्तर माध्धे maximum चीज़ें यहाँ पर प्रयोग होती है index number create करते हुए है लेस्पायर है मैं जब यह सब पढ़ा है मुझे आता है सब्सक्राइब इंडेक्स नंबर है फिशर मैं इंडेक्स नंबर है ठीक है लपी एफ कहते हैं तो वहां सब्सक्राइब प्रयोग किसका होता है symmetric mean का प्रयोग होता है घ्यान रखिएगा तरह एक theoretical question है आता है तो kटाइक से answer कुछ नहीं करना इसमें ठीक है आज का आखरी सवाल again यह सवाल ऐसा है जो हमने आपको करा रखा है 2009 का प्रस्णा आप देख रहे हैं यहां पर कि अगर आपके पास mean आपको बताना है इसमें दे रखिए है कौन से concept है यह assumed mean का assumed mean का concept है हमने तुम्हें कराया है a plus sigma x i minus a बटे में n अगर याद है तो बोलो कराया है हाँ कराया है deviations के हम लोग देखते थे step deviation method भी इसको कहते हैं इसमें तुम्हें x बार कमान बताना है समय ना देते हुए मैं बहुत तही से इसको कर दे रहा हूँ देखे इसमें assume mean कितना लिया दो लिया पहले के इसमें assume mean दो लिया इसका summation 110 दे रखा है बटे में n करोगे same series है इसमें assume mean अगर 5 लिया तो इसमें deviation का sum कितना आया बचो 20 बटे n क्या यहां से n कमान निकल के आएगा जरूर आएगा आईए देखते हैं दो को इधर लेके जाएंगे तो 5 में से 2 गया 3 120 में 110 गया तो 90 बटे n एन का मान 90 बटे 3 यानि की 30 आ रहा है n 30 आ गया उठा के किसी एक में रख दो mean निकल के आ गया काम खतम तो mean हो गया 2 प्लस 110 बटे 30 यह आ गया mean अगर इसको जोड़े हैं तो हो जाएगा 6 11 और 6 17 17 बटे 3 option number C perfectly match करता है देख लीजिए आपको पता होगा तो बच्चों इतने important और अच्छे concept इस class में सीखने के बाद कल हम लोग correlation regression की तरफ आगे बढ़ जाएंगे रुकेंगे नहीं यह हफता मेरे लिए और तुमारे लिए math के point of view से बड़ा ज़रूरी है इस अफते में mathematics की जितनी बचीवी चीज़े हैं सब शांदार और बैतरीन तरीके से cover करके देता जा रहा हूँ प्रयास करो कि तुम offline batch की अगर बच्चे हो तो तुम class में बढ़ाई बैठो अच्छा रहेगा बागी ठीक है यूट्यूब पे तो मैंने हर चीज़ बच्चों को देही दी है अच्छी बात है मुझे खुशी है इस बात की कि अगर किसी बच्चे को यहां से benefit हो रहा है तो मुझे इस बात की हमिशा खुशी है धन्यवाद रुखते हैं यहां पर अगली class मुलकात होगी जिसमें हम लोग correlation और regression के concept को सीखेंगे तब तक के लिए जय हिंद जय बात